दोस्तो आपने देखा होगा कि कुट्ते हम इसा खुले में ही सहवास करते हैं लेकिन इसके पीछे भी एक कहानी है क्या तो आई ये जानते हैं दोस्तो ये कहानी सुरू हुई थी महाभारस से जैसा कि आप जानते हैं द्रौपदी पांच पांड़ों की अकेली बीवी थी पांच पांड़ों भाईयों ने एक साथ ही द्रौपदी से विवा रचाया था इस विवा के बाद पांचों पांड़ों भाईयों ने निर्धारि और उसी के साथ समय व्यतीत करेगी। इनमें ये भी निर्धारित हुआ कि जब द्रौपदी एक पांडव के कक्ष में हो तो उस समय कोई दूसरा पांडव भाई उस कक्ष में प्रवेस नहीं करेगा। यहीं से सुरू हुई कुत्तों को श्राप मिलने की घटना। धरासल जब द्रौपदी एक पांडव के साथ दक्ष में होती थी तो वो पांडव कक्ष के बाहर अपनी पादुकाई छोड़ देता था ताकि दूसरे पांडव को पता चल जाए कि कक्ष में दूसरा भाई है और उस समय कक्ष में परवेस नहीं करना है लेकिन एक बार जब अर्जुन धर वपदी के पास कक्ष में आया तो उसने भी अपनी पादुकाई ककष के बाहर छोड़ दी ताकि दूसरे भाई हुको पता चल सके की कक्ष में परवेस नहीं यहीं करना है exist में जब ककष के अंदर द्रौपदी और अर्जुन प्रेम प्रसंग में लीन थे तब ही एक कुता गूंता गूंते आया और कक्ष के बाहर रखी अर्जुन की पादुकाएं उठा कर पास के जंगल में ले गया और उनके साथ खिलने लगा इसी दौरान भीम द्रौपदी से मिलने कक्ष में आया और अचानक भीम के अंदर आ जाने से द्रोपदी को काफी सरमंदगी महसूस हुई इस घटना से दोनों भाईयों में भी तनाव हो गया और अरजुन ने भीम को गुसे में कहा कि जब मैं कक्ष के बाहर अपनी पादुकाई छोड़कर आया तो तुमने अंदर प्रवेस कैसे किया तब भीम बोला कि बाहर तो कोई पादुकाई नहीं रखी है तब दोनों भाईयों में बाहर आके देखा तो सच में अरजुन की पादुकाई वहां से गायब थी पादुकाई कौन ले गया इसकी खोज में दोनों भाई पादुकाई ढूंडते ढूंडते पास के जंगल मे जहां उन्होंने देखा कि एक कुट्ता अर्चुन की पादुकाओं के साथ खेल रहा था जब द्रौपदी को पता चला कि कुट्टे के द्वरा पादुकाओं उठाकर ले जाने के कारण सा हुआ है तो द्रौपदी ने गुसे में उस कुत्ते को श्राब दे डाला कि जैसे आज मुझे किसी ने सहवास करते हुए देखा है वैसे ही सारी दुनिया तुमें भी हमेसा सहवास करते हुए देखेगी इसी इश्राब बेकारण माना जाता है कि कुट्ते हम इसा खुले में सहवास करते हैं और सहवास करते समय उन्हें कोई लाज सर्म नहीं आती दोस्तों आपका महाभारेस जुड़ी स्खटा के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट्स के माधधम से जरूर बता है और इस वीडियो का पार्ट तू चाहिए हो तो कमेंट्स में पार्ट तू जरूर लेकें और साथ ही साथ अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो टार्गेट रखते हैं 5000 लाइक अब 5000 लाइक इतने जादा तो है नहीं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मेरी गुजारिस है कि हमसे जुड़े रहने के लिए और ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें झाल